इलेक्ट्रॉनिक्स वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं electronics Verma. तो दोस्तों, आज जो मैं आपको सर्किट बना के दिखाऊंगा, क्योंकि मेरे पास बहुत भाई के कमेंट आ रहे थे, वो ये कह रहे थे कि हमें कोई एक ऐसा सर्किट बना के दिखाओ जो बनाने में आसान हो और कोई सी भी आईसी के हम ampere को बढ़ा सकें और कि उस सर्किट को हम किसी भी अपने सर्किट में यूज ले सकें। तो मैंने आज जो ये सर्किट बनाया है दोस्तों, ये आपको तीन ampere तक देगा और इसके अंदर आप जो है दोस्तों, इसके अंदर सेवन एट सीरीज आईसी की कोई सी भी आईसी लगा सकते हैं। ये सारी आईसी के लिए ये सर्किट यूज होगा। तो इस सर्किट को आपको देखिए बनाना कैसे है। इसके अंदर पहला तो है आपको जो transistor जो आपका सेवन एट सीरीज वाला जो होता है, उसकी पहली पिन इनपुट होती है, दूसरी ग्राउंड होती है, तीसरी आउटपुट होती है। तो यहाँ पर इसी तरीके से मैंने ये सेवन एट वन टू की आईसी ली है, जो अठहत्तर बारह हमारी आईसी है, जो बारह वोल्ट बनाती है। तो दोस्तों ये जो आईसी होती हैं, इनके अंदर ampere बहुत कम होते हैं। तो ampere बढ़ाने के लिए मैंने यहाँ पर एक transistor को लिया है, जो transistor है हमारा 2N3055। वो transistor देखिए कुछ इस तरीके से होता है। इसके अंदर ये बेस होता है इसका, और ये ई मीटर, और जो इसकी बॉडी होती है वो कलेक्टर होती है। तो इसी तरीके से ये मैंने यहाँ पर बनाया हुआ है। ये वाला जो पॉइंट है हमारा दोस्तों, ये हमारा कलेक्टर है, ये वाला हमारा ई मीटर है, और ये वाली जो पिन है हमारी ये बेस है। तो इस तरीके से आप समझ जाएंगे कि इस transistor को यहाँ पर किस तरीके से लगाना है। और यहाँ पर देखिए ये जो आईसी है हमारी, ये हमारी पिन नंबर वन है, ये हमारी जो पिन नंबर है ये टू है, ये पिन नंबर टू है और ये पिन नंबर थ्री है। तो इस तरीके से आपको ये transistor भी पता लग गया कि यहाँ पर कैसे लगाना है। तो दोस्तों अब इसके अंदर मैं देखिए आपको कंपोनेंट बताता हूँ। और देखिए इसके अंदर जो सप्लाई है वो 15 वोल्ट से लेकर आप 30 वोल्ट तक दे सकते हैं। लेकिन आप एक चीज़ का याद रखें, अगर आप अठहत्तर बारह से ऊपर की आईसी लगाते हैं तो यहाँ पर आपको 20 वोल्ट से 30 वोल्ट तक देनी होगी। तो आप देखिए अब इसके अंदर क्या करना है आपको, यहाँ से आपको इनपुट देनी है, यहाँ पर आपको ग्राउंड देना है, यहाँ पर आपका transistor की मैंने कनेक्शन बता दिए हैं और अठहत्तर बारह के भी कनेक्शन बता दिए हैं, और ये भी बता दिया कि सेवन एट की सीरीज़ की जितनी भी आईसी है वो यहाँ पर कोई भी लगा सकते हैं, आपको आउटपुट पे तीन ampere तक मिलेंगे। तो यहाँ पर अभी हमने अठहत्तर बारह आईसी ली है, तो यहाँ पर हमें बारह वोल्ट तीन ampere मिलेंगे, यहाँ से हमें ग्राउंड मिलेगा और यहाँ से हमारा ग्राउंड और पंद्रह से तीस वोल्ट इनपुट होगी। तो यहाँ पर देखिए ये जो transistor लगा हुआ है, इसका जो बेस है, बेस से ये तीसरे नंबर की पिन कनेक्ट हो गई है, और यहाँ पर जो हमारा ग्राउंड से लेकर और बेस पे एक हमारा यहाँ पर पीएफ लगेगा 104। ये हमारा पीएफ कनेक्ट हो गया दोस्तों। और जब हम ई मीटर पे और ग्राउंड पे आ जाएंगे तो यहाँ पर एक हमारा पीएफ लगेगा 104।
फिर हम थोड़ा सा आगे जाएँगे, यहाँ पर आउटपुट पे जो जहाँ 12 वोल्ट और 3 ampere मिलेंगे और ग्राउंड मिलेगा, यहाँ पर हमारा लगेगा हज़ार यू एफ पचास वोल्ट। यहाँ पर हमारा पॉजिटिव और यहाँ पर हमारा नेगेटिव। तो इस तरीके से हमारा कंडेंसर लगेगा। और इनपुट पे हमें हमारा लगेगा, यहाँ पर हमारा लगेगा 104 पीएफ, यहाँ पर लगेगा हमारा कंडेंसर, पॉजिटिव वाला इधर और नेगेटिव वाला इधर। कंडेंसर हमारा यहाँ पर होगा दोस्तों सैंतालीस सौ यू एफ पचास वोल्ट। और ये वाली जो पिन है दोस्तों हमारी, ये हमारी ग्राउंड से कनेक्ट हो जाएगी, पिन नंबर दो जो है। और यहाँ पर जो डाई बोर्ड से कनेक्ट होगी हमारी, डाई बोर्ड यहाँ पर होगा हमारा दोस्तों I N चार हज़ार सात, ये हमारा यहाँ पर डाई बोर्ड लगेगा। और जो हमारी पिन नंबर वन है वो हमारी इनपुट से कनेक्ट हो जाएगी। तो देखिए दोस्तों इस तरीके से ये सर्किट हमारा पूरा कंप्लीट होगा। और दोस्तों सेवन एट ज़ीरो की यहाँ पर आप कोई सी भी आईसी लगा सकते हैं और आपको आउटपुट पे तीन ampere मिलेंगे और आपको इनपुट से पंद्रह से तीस वोल्ट देनी है। क्योंकि ये दोस्तों मैंने सर्किट ये इसीलिए बना के दिखाया है क्योंकि मैं बहुत भाई के कमेंट आते थे कि उनको जो अपने आईसी के साथ ampere भी चाहिए, क्योंकि इन सेवन एट की जो सीरीज़ की आईसी है उनके अंदर ampere नहीं होते, तो ampere बढ़ाने के लिए मैंने तीस पचपन transistor का यूज करा है। और आपको ये transistor लगाने के बाद आप अपने किसी भी आईसी के ampere को बढ़ा सकते हैं और आप अपना कोई सा भी लोड चला सकते हैं। और यहाँ पर अगर आप सेवन सेवन एट ज़ीरो फाइव की आईसी लगाएंगे तो दोस्तों ये पाँच वोल्ट देती है। यहाँ पर अगर आप लगाएंगे तो यहाँ से आप अपना मोबाइल भी चार्ज कर सकते हैं, क्योंकि ये तीन ampere तक यहाँ पर देगा, तीन ampere तक इस पर आउटपुट निकलेंगे। तो दोस्तों ये वीडियो मेरी कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना, और मेरे बेल आइकन को ज़रूर दबा के रखना, क्योंकि मैं आगे भी ऐसी ही वीडियो लाता रहूँगा। तो दोस्तों देखिए जो अभी हमने सर्किट डायग्राम बनाया है वो सर्किट डायग्राम अब मैंने आपको यहाँ पर देखिए टेस्ट करके भी दिखा दिया है। ये देखिए इसमें transistor भी वही लगा हुआ है, जूम करके आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए इसमें transistor तीस पचपन का transistor है। और मैंने जो सर्किट डायग्राम बनाया था मैं आपको टेस्ट करके इसलिए दिखा रहा हूँ जिसे कि आपको पता लग जाए कि जो सर्किट डायग्राम मैंने बनाया है वो सही तरीके से काम कर रहा है। तो देखिए अठहत्तर पाँच जो आईसी है वो कभी भी पाँच वोल्ट से ऊपर हमें वोल्टेज नहीं देती है। लेकिन इससे सर्किट से आपको क्या होगा, आपको देखिए यहाँ पर पाँच वोल्ट से ऊपर मिलेगी, फाइव पॉइंट टू फाइव, इसके अंदर सवा पाँच के आसपास आपको वोल्टेज मिलेगी। और आपका मोबाइल इसके अंदर आप अ-, अ-, बड़ी आसान तरीके से चार्ज कर सकते हैं। इसके अंदर आपको कम से कम दो से तीन ampere बड़ी आराम से मिलेंगे। और इसके अंदर जो मैंने इनपुट दी है वो इनपुट मैंने इसके अंदर बीस वोल्ट दी है, देखिए उन्नीस पॉइंट। तो इसके अंदर आप बीस से पच्चीस वोल्ट दे सकते हैं। और इस सर्किट को मैंने टेस्ट इसलिए करके दिखाया है क्योंकि जब हम सर्किट डायग्राम बनाते हैं तो जहाँ तक पॉसिबल होता है मैं सर्किट डायग्राम बनाने के बाद और सर्किट को भी चला के दिखा देता हूँ, जिसे कि आपको पक्का यकीन हो जाए कि हाँ सर्किट हमारा जो है हम अगर बनाएंगे तो सही तरीके से वर्क करेगा। तो देखिए इसके अंदर वोल्टेज भी आपकी पूरी आ रही है और इसके अंदर आप कम से कम तीन ampere तक का कोई भी सामान चला सकते हैं। बड़े ही आसान तरीके से ये ampere बढ़ाने का सबसे आसान उपाय है। ये सर्किट मैंने इसलिए बनाया क्योंकि ये सर्किट आपको बनाने में सबसे ही आसान है। सर्किट डायग्राम आपने बना के दे, मैंने बना के दिखाई दिया है। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, क्योंकि आगे भी आपको ऐसी ही नॉलेज वाली वीडियो मिलती रहेगी। तो दोस्तों अब देखिए, अब मैंने क्या करा है, ये वाला जो ख़राब चार्जर था इसमें से हमने यूएसबी जैक निकाल लिया है और जो मैंने अभी ये सर्किट जो बनाया है इसको हम टेस्ट करते हैं कि इससे मोबाइल चार्ज होगा या नहीं होगा। तो इसके देखिए कनेक्शन कैसे करें, मैं ज़रा जूम करके आपको दिखा देता हूँ। इसमें देखिए जो ग्राउंडिंग है वो हमने पत्ती पे शॉर्ट कर दी है, इससे जो हमारे ampere अच्छे जाते हैं। ये देखिए यहाँ पत्ती पे जो ये ग्राउंडिंग शॉर्ट है और पाँच वोल्ट पाँच वोल्ट की जगह पे लगी हुई है। ये हमारी यूएसबी है। तो यूएसबी ज़रा मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये देखिए ये हमारी यूएसबी पोर्ट है। अब इससे हम मोबाइल चार्ज करके देखेंगे कि हमारी चार्जिंग इससे बढ़ती है या नहीं बढ़ती, क्योंकि चार्जिंग तो हर चार्जर दिखाएगा, लेकिन हमें ये देखनी है कि ये मोबाइल चार्ज हमारा करेगा, करेगा भी या नहीं भी करेगा। तो इसमें देखिए पिछहत्तर परसेंट है, तो हम थोड़ी देर इसको लगा के रखते हैं। तो इससे ये पता लग जाएगा हमें कि ये मोबाइल में अगर परसेंटेज, परसेंटेज बढ़ती है तो ये हमारा चार्जर सही है, और अगर नहीं बढ़ती है तो इस चार्जर को बनाने का हमें कोई फ़ायदा नहीं है। तो दोस्तों ये वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएगी क्योंकि मेरे को आपको दिखानी है कि परसेंटेज, मैं इस वीडियो को बिल्कुल भी एडिट नहीं करूँगा, जिससे कि आपको ये दिखाई दे कि ये हमारा जो मोबाइल है वो चार्ज हुआ या नहीं हुआ। तो इसके अंदर परसेंटेज, परसेंटेज अभी हमारा ये दिखा नहीं रहा है, मैं ज़रा निकाल के एक बार इसे दोबारा कनेक्ट करता हूँ। तो देखिए इसके अंदर छिहत्तर परसेंट चार्ज हो गया है।
तो इसका मतलब ये है दोस्तों कि ये हमारा चार्जर एकदम बढ़िया काम कर रहा है और ये फ़ोन जो है हमारा एमआई का है जिसके अंदर फास्ट चार्जिंग आती है। तो ये देखिए, अगर हमारा ये मोबाइल चार्ज हो रहा है तो इसका मतलब ये है कि हमारा ये सर्किट सही बना हुआ है। तो दोस्तों, मेरी वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर करना। ये दोस्तों मैंने आपको इसीलिए ही दिखाया था कि कल को आपको अगर पूरा प्रैक्टिकल करके यहाँ दिखा देते हैं तो उससे आपको पता लग जाता है कि हाँ जो सर्किट डायग्राम बनाया है वो हमारे अच्छी तरह वर्क कर रहा है।